Students, एक बार फिर से आपका एक और नई वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ हमारे class 10th english के Half Yearly exam का क्वेश्चन पेपर। तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको इस क्वेश्चन पेपर को डिटेल में एक्सप्लेन कराने वाला हूँ, जो कि 2022 और 2023 का है। बस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखो, सबसे पहले हम इसके पैसेज के आंसर्स को जान लेते हैं कि ये जो पैसेज आपको देखने को मिल रहा है ये हमारा सेक्शन ए में है। तो इस पैसेज को आपको पहले केयरफुली रीड कर लेना है, स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आपको पैसेज को रीड करना है। इसके बाद आपको क्वेश्चन को रीड करके इसके आंसर फाइंड करना है। फिलहाल मैं आपको डायरेक्टली सेकंड ट्रिक के जरिए, यानी कि पहले क्वेश्चन को रीड करके आंसर्स मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा देता हूँ। तो पहले आपको यहाँ नीचे आ जाना है और क्वेश्चन पहला वाला देखना है। When did Helen Keller lost her eyesight and hearing. तो देखो, इसका आंसर आपको कहाँ पे मिलेगा, ये आपको आंसर मिलेगा at the age of 2 starting में। तो इसका जो राइट आंसर होगा, ये ऑप्शन देख लेते हैं किसमें, ये ऑप्शन मिलेगा आपको ऑप्शन नंबर बी में, एट द एज ऑफ 2। तो आपको करना क्या है, पहला जो क्वेश्चन होगा उस पहले क्वेश्चन को आपको पैसेज की स्टार्टिंग लाइन से सर्च करना है। कमाल की बात ये कि ज़्यादातर जो क्वेश्चन होते हैं फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर फर्स्ट या सेकंड लाइन में स्टार्टिंग में मिल जाता है, उसके बाद उसके सेकंड थर्ड लाइन में ऐसे आपको टॉप से लेके बॉटम तक सर्च करना है, इजीली आपसे क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे। तो इसका जो आंसर है एट द एज ऑफ 2 आएगा। सेकंड है which word in the passage means one who is unable to see. तो बच्चों, one who is unable to see मतलब होता है अंधा, इसको इंग्लिश में कहा जाता है ब्लाइंड। वह जो देख नहीं सकता है उसको बोलते हैं ब्लाइंड। तो इसका राइट आंसर होगा ब्लाइंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है which word in the passage means one who is unable to listen, यानी कि जो सुन नहीं सकता। तो सुन नहीं सकता वो होता है बहरा, इसको बोलते हैं deaf. One who can not speak, जो बोल नहीं सकता ये होता है हमारा डम, यानी कि गूंगा। ठीक है, क्या बोलते हैं इसको, गूंगा, dumb. Write the antonym of the of the word lost. Lost है तो लॉस्ट का जो अपोजिट होगा ये होगा फाउंड। लॉस्ट मतलब खोना और फाउंड मतलब पाना। ये इसके आंसर है, आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। ठीक है, अब हमारा सेकंड पैसेज है, तो इस पैसेज को भी आपको केयरफुली रीड करना है। मैं आपको इसके डायरेक्टली आंसर बताता हूँ, ऊपर आपसे इजीली बन जाएंगे। Indira Gandhi lived in, right answer आएगा D, Anand Bhavan. At what age Indira Gandhi went to Gandhi ji ashram, इसका राइट आंसर होगा option number B, 4। Gandhi ji ashram at was at Sabarmati, D right answer है। Who was the first prime minister of India, Indira Gandhi, आप बता दीजिएगा। Which word in the passage means newly married man, इसका आंसर आपको यहाँ पे मिल जाएगा ब्राइड ग्रूम, ये आपको ब्राइड ग्रूम बता देना है। ठीक है, ये मैंने दोनों पैसेज का आंसर आपको बता दिए। इसके बाद नोट्स आपको बताना है, तो ये नोट्स को हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। और ये क्वेश्चन आपको जो नीचे देखने को मिल रहा है एप्लीकेशन फुल फी कंसेशन की ईजिली आपसे बन जाएगी, इसको आप लिख के देख लीजिएगा, या अगर एप्लीकेशन नहीं बने तो कॉन्ग्रेचुलेशन के लेटर को। ठीक है, और ये ऐसे हैं। अब लेकिन मैं चलते हैं हम सेक्शन सी पे grammar. तो मैं आपको इसकी grammar डिटेल में एक्सप्लेन करा देता हूँ, तो बस आप इसको बड़े ध्यान से समझिएगा। ठीक है, पहले हम समझ लेते हैं इसके फिल इन द ब्लैंक्स।
पहला question, it was accident that she fell down. इसका जो राइट आंसर होगा ये एन होगा, आर्टिकल एन आएगा, बिकॉज ये जो एक्सीडेंट है ये वाउल साउंड दे रहा है, इसलिए इसका राइट आंसर आएगा एन एक्सीडेंट। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन है there is not water in the pool. इसका जो राइट आंसर है ये आएगा एनी, बिकॉज सेंटेंस नेगेटिव है, इसलिए यहाँ पे आपको एनी फिल करना होगा। There is not any water in the pool. तो बच्चों नेगेटिव सेंटेंस में एनी का यूज़ किया जाता है, इसलिए हम यहाँ पे एनी लगाएंगे। अब जान लेते हैं question number third. Question number third है the earth round the sun. इसका राइट आंसर होगा moves. The earth moves round the sun. सूर्य मतलब पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है। सिंगुलर सब्जेक्ट है दी अर्थ, इसलिए वर्ब में एस का यूज किया जाएगा। प्रेजेंट इंडेफिनिट का ये सेंटेंस है, the earth moves round the sun, moves right answer है। Four, my father is a teacher, retired teacher आएगा यहाँ पे, एडजेक्टिव रिटायर्ड आपको यूज करना है। I come in sir, right answer होगा मैं। परमिशन लेने के लिए आपको मे का यूज करना होता है। May I come in sir, may I come in sir, formal है, मे का यूज करिए। He put the book the table, इसका राइट आंसर आएगा ऑन द टेबल. किसी सरफेस पर किसी चीज़ को रखा जाता है, ऑन का यूज़ करते हैं, ऑन द टेबल आएगा। Work hard you will fail, इसका राइट आंसर होगा और, कठिन परिश्रम करो अथवा आप फेल हो जाओगे, और यहाँ पे राइट आंसर है। देखो करना आपको फाइव है, यानी फाइव आपको करना है, मैंने सेवन के आपको आंसर बता दिए। ठीक है, चलिए अब देखते हैं do as directed. तो do as राइट को भी समझ लेते हैं, इसमें भी आपको यानी फाइव करना है, सिक्स आपको देखने को मिल रहे हैं। पहला question, he did his work, इसको नेगेटिव बना लेते हैं। तो देखो ये पास्ट का सेंटेंस है, डिड यहाँ पे we to है, तो पास्ट का सेंटेंस है, तो ये नेगेटिव कैसे बनेगा। देखो पहले हम लिखेंगे ही, पर हेल्पिंग वर्ब हम यूज़ करेंगे डिड, देन नेगेटिव बनाएंगे नॉट, अब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे do, he did not do, then इसके बाद हम यूज़ करेंगे हिज और work, he did not do his work, ये इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, अब बात करते हैं second question, he is too weak to walk, rewrite the sentence using so that. So that का यूज़ करना है, कैसे करेंगे। देखो इस टू को हटा के सो लगाएंगे, पहले हम लिखेंगे he is so weak, he is so weak, अब इस टू को हटाएंगे और हम यहाँ पे लगाएंगे that, he is so weak that. अब यहाँ पे पहले ही है तो स्टार्टिंग में हम यहाँ पर भी ही लिखेंगे, प्रेजेंट की बात है तो हम यहाँ पे कैन नॉट का यूज़ कर लेंगे, ही कैन नॉट और वॉक लिख देंगे। अब हमारा राइट आंसर बन गया he is so weak that he can not walk, वह इतना कमज़ोर है कि वह चल नहीं सकता है। Question number third, they play cricket in the playground, passive voice में चेंज करना है तो कैसे बनेगा। पहले ऑब्जेक्ट को देखते हैं क्रिकेट, तो यहाँ पे हम सिंपली स्टार्टिंग करते हैं cricket, cricket is helping और यहाँ पे इज आएगी, तो क्रिकेट इज प्ले की थर्ड फॉर्म क्या होगी, played, cricket is played in the playground.
Play G R O U N D, cricket is played in the playground, इसके बाद लिख लीजिएगा बाय दे का हो जाएगा them. Cricket is played in the playground by them, ये इसका राइट आंसर होगा passive voice. Question number 4, she has lost his pen, change to past perfect. Past perfect में चेंज करना है तो बस हैज को हैड में चेंज कर दीजिए, चला जाएगा पास्ट में। She had lost his pen, right answer होगा पास्ट में, हैड लगा दीजिए। Next, work hard you will fail in the exam, तो और का यूज़ करना है तो वर्क हार्ड और कॉमे को हटाकर बीच में लगा लीजिएगा और, वर्क हार्ड और you will fail in the exam, comma हट के और लग जाएगा बीच में, ठीक है। इसके बाद my brother went to Bhopal yesterday, make question with where. Where का यूज़ करके हमें एक क्वेश्चन बनाना है तो कैसे बनेगा, इसको हम यूज़ करेंगे where did your brother go, go फिर यस्टरडे है तो यस्टरडे लिख दीजिए, यस्टरडे, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा लीजिए, स्पेस नहीं है मैं यहाँ पे नीचे लगा दे रहा हूँ, ठीक है ना, क्योंकि ये स्क्रीन हट जाएगी अगर मैं यहाँ पे लगाऊंगा तो। Where did your brother go yesterday, कल आपका भाई कहाँ गया था, आंसर है my brother went to Bhopal yesterday, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक्सप्लेन करा दी है। इसके बाद देखो ये एमसीक्यूज है, ये भी आपसे इजीली बन जाएंगे, आप खुद कर लीजिएगा। How much money did Lencho found, कितना पैसा मिला था उसको, 70 पैसे ही मिले थे, 100 की डिमांड करी थी, ठीक है। तो यहाँ पे who was sworn is the first black president of South America, Africa sorry, कौन थे, नेल्सन मंडेला थे, ठीक है। तो फोक को किससे कंपेयर किया था, फोक किसकी तरह आता है, कैट की तरह आता है, ये सब आपको पता है, ठीक है। What is Assam popular known as, Assam किस लिए, टी कंट्री है, कॉफ़ी कंट्री है, ग्रीन कंट्री है, प्लांटेशन है, ठीक है, कॉफ़ी कंट्री है। तो इस तरह से आप <clears throat> इनकी भी प्रैक्टिस कर लेंगे। ये क्वेश्चन देख लीजिए और ये क्वेश्चन आंसर है, ये पूरे क्वेश्चन आंसर देखिए। What made Lencho agree, where is Coorg and what, what is N A one what to keep a diary, ये सब स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, इनकी प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। ये आप पूरी प्रैक्टिस करिएगा, ये पूरे क्वेश्चन है, इनको आप देख लें। ओके स्टूडेंट्स, तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने सभी फ्रेंड के साथ ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आ, यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thanks for watching.